आज इस विशेष अवसर पर हमारे बीच में उपस्थित सरकार के विदेश विभाग के राज्य मंत्री आदरणीय मीनाक्षी जी, मेरे साथी मंत्री डॉक्टर भारतीबेन, सांसद आदरणीय रमेश विधुड़ी जी, सभी ऑफिसर्स, उपस्थित भाइयों एवं बहनों, आज CGHS wellness centre Alaknanda, Rohini, Vasant Vihar और साथ में robotic unit NIT and RD का डेडिकेशन किया गया। वेलनेस सेंटर CGHS के लिए, CGHS लाभार्थियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है और CGHS का गोल रहा है कि your health our गोल। अपना गोल क्या है? CGHS लाभार्थियों की हेल्थ को सुनिश्चित करना, उसको ट्रीटमेंट अच्छी तरह से मिले, असुविधा ना हो। और CGHS लाभार्थियों का ये राइट है, अधिकार है। ये अधिकार दिलवाने के लिए मोदी गवर्नमेंट ने पिछले एक दशक में बहुत सराहनीय प्रयास किया है। 2014 के पहले CGHS के वेलनेस सेंटर देश में केवल 40 सिटी में था, उसका एरिया बढ़ा के आज वो 80 सिटी में किया गया है और आने वाले दिनों में 100 सिटी में किया जाएगा। ये महत्वपूर्ण इसलिए है कि आप लोगों ने सारे जीवन पर्यंत सरकार की सेवा करने के बाद आप सेवानिवृत्त हुए हो। कई अधिकारी पेंशनर चाहे अपने क्षेत्र में, अपने नेटिव प्लेस पर जाके, चाहे वो दूर सुदूर हो, दिल्ली से दूर हो, डिस्ट्रिक्ट के हेडक्वार्टर्स के से दूर हो, स्टेट कैपिटल से दूर हो, ऐसे CGHS के लाभार्थियों को बहुत दिक्कत हुआ करती थी। मुझे पता है, मेरे पास कई ऑनरेबल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, सांसद जी हर सप्ताह में कोई न कोई CGHS सेंटर प्रारंभ करने के लिए विषय लेके आते थे। मुझे ये भी याद है, हमारे रमेश भाई यहाँ बैठे हैं, मीनाक्षी जी बैठी है। ये जो अलकनंदा CGHS सेंटर है, कई बार मीनाक्षी जी ने मेरे साथ झगड़ा किया होगा कि आपको यहाँ करना है, तुरंत ही करना है, चालू करो, उद्घाटन करो। आज मुझे खुशी हो रही है कि उनकी ही उपस्थिति में हम CGHS सेंटर का प्रारंभ करवा रहे हैं। ये सुविधा सुनिश्चित करता है आपका निवास से नजदीक से नजदीक के स्थान पर आपको सेवाएं, स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध हो जाए। 44 लाख से अधिक हमारे CGHS लाभार्थियों को अपनी क्लिनिक हो, CGHS Wellness Centre हो, या तो प्राइवेट अस्पताल में जो CGHS एनपैनल हॉस्पिटल है वहां उसको अच्छी तरह से ट्रीटमेंट मिले। मैंने ये दिवसों ये दिन देखे हैं जब प्राइवेट हॉस्पिटल में यहां से आपको रिफर करते हैं और आप प्राइवेट अस्पताल में जाते हैं तो प्राइवेट अस्पताल में CGHS, CGHS लाभार्थियों की प्रायोरिटी लास्ट बन जाती थी। वो प्रायोरिटी में CGHS लाभार्थियों को ट्रीटमेंट नहीं देते थे। क्यों? उसकी कई समस्याएं थी। पैकेज का रेट कम था, पेमेंट नियमित मिल नहीं रहा था, CGHS लाभार्थियों ने कोई मेडिसिन ली हो, ट्रीटमेंट ली हो, रियम्बर्समेंट करना हो तो टाइम पे होता नहीं था। दोस्तों, दोस्तों उसके पीछे पिछले छह महीने में मिशन मोड में काम किया गया है। मैं दावे के साथ कहता हूं कि आप प्राइवेट अस्पताल में जाएंगे, आपकी प्रायोरिटी वहां बन गई है, क्योंकि पैकेज बढ़ाया गया है, पैकेज का रेट बढ़ाया गया है, उसको टाइम पे पेमेंट होने लगा है, रियम्बर्समेंट रेगुलर होना चालू कर दिया है, डिजिटल टेक्नोलॉजी का उपयोग किया है, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी का प्लेटफॉर्म का उपयोग करके जैसे आयुष्मान भारत योजना के लाभार्थियों के साथ व्यवस्था बनाई है, एन पैनल हॉस्पिटल आयुष्मान भारत योजना की है, उसके लिए पेमेंट की जो सिस्टम एकदम आधुनिक टेक्नोलॉजी से सज्ज व्यवस्थाएं सुनिश्चित की है। यही व्यवस्थाएं आज CGHS सेंटर के लिए, CGHS के लाभार्थियों के लिए बन गई है। CGHS के साथ जुड़ी हुई एन पैनल हॉस्पिटल के साथ हो गई है, ताकि हॉस्पिटल उसको प्रायोरिटी में ट्रीटमेंट करे, उसको अच्छा पैसा मिले, किसी को डिनाई करने की नौबत ना आए। अभी भी कई सांसद मुझे मिलते रहते हैं, CGHS के लाभार्थियों का कई एसोसिएशन, कई ग्रुप, कई सिटी से मुझे आवेदन दे रहे हैं। हमने तय किया है आने वाले दिनों में सभी के लिए अपने निवास से ज्यादा दूर जाने की नौबत ना रहे, इस दिशा में हम गति से काम कर रहे हैं। यहां मैं वर्चुअली टूर देख रहा था और उसमें बताया गया कि वेलनेस सेंटर पर जन औषधि की मेडिसिन भी उपलब्ध है। नहीं केवल CGHS के लाभार्थियों के लिए है, इस सभी के लिए है। और कई बार मेरे पास ये भी विषय आता है कि हम आग्रह रखते हैं, हमारे लाभार्थी लोग आग्रह रखते हैं कि मुझे ब्रांडेड चाहिए। मैंने ब्रांडेड के लिए मना नहीं किया है, लेकिन मैं आग्रह करता हूं कि जन औषधि केंद्र की मेडिसिन ये सस्ती अवश्य है, लेकिन क्वालिटी मेडिसिन है। जितनी ब्रांडेड मेडिसिन क्वालिटी है, इतनी ही क्वालिटी मेडिसिन जन औषधि केंद्र पे में आपको जेनरिक के रूप में उपलब्ध है। इसलिए कभी उससे हिचकिचाहट मत करिए। देश में आज दस हजार से अधिक जन औषधि केंद्र है। जन औषधि केंद्र पर डेली दस से पंद्रह लाख लोग मेडिसिन लेने के लिए आते हैं। सस्ती और क्वालिटी मेडिसिन उपलब्ध होती है। आने वाले दिनों में जेनरिक मेडिसिन का प्रचार प्रसार हो, लोग जेनरिक मेडिसिन का उपयोग करें। जेनरिक मेडिसिन और ब्रांडेड मेडिसिन में क्या फर्क होता है, हम सब लोग जानते हैं। हम मेरे सामने बैठे हुए ज्यादातर डॉक्टर कम्युनिटी के लोग हैं, हॉस्पिटल के साथ जुड़े हुए लोग, डॉक्टर्स लोग उसके लिए अवेयरनेस का काम करें, क्योंकि जेनरिक भी मेडिसिन है, ब्रांडेड भी मेडिसिन है। आप एक वाटर की बोतल लेते हैं और यहां जिस बोतल में है, आपकी, आपके घर में जो पानी है एक लीटर टैप वाटर से आता है, अच्छा पानी होता है, हम पीते ही है, लेकिन ये उसमें बिसलरी में ब्रांड हो जाए तो आपके यहाँ उसकी पचास फिफ्टी पैसे भी कीमत नहीं होगी एक लीटर की। आपके घर में टैप वाटर से आता है, पानी ही है, ये पानी को आप बिसलरी में बंद कर दो, बोतल में बोटलिंग कर दो, तो उसकी कीमत हो जाती है पंद्रह रुपया। इक्वाफिना में बंद कर दो, इक्वाफिना में उसको ब्रांड बना दो, तो कीमत हो जाती है थर्टी रुपीज। वाटर वाटर है। पैरासीटामोल मेडिसिन पैरासीटामोल है, वो कालपेल के नाम के रूप में बिके या कॉलसिल के नाम में, ब्रांड के नाम के में बिके, जिस ब्रांड के नाम से बिके, लेकिन है तो अंदर generic salt is a paracetamol. ये बात हम नहीं समझाएंगे तो कौन समझाएंगे? दुनिया आज हमारी जेनरिक मेडिसिन का उपयोग कर रहे हैं। आज आप अमेरिका में जाओ, दस में से चार में से एक पिल इंडिया में बनी हुई जेनरिक मेडिसिन का उपयोग वो कर रहे हैं। सारा दुनिया, सारी दुनिया दस टेबलेट लेती है तो उसमें से पांच इंडिया में बनी हुई जेनरिक मेडिसिन है, जेनरिक टेबलेट है। दुनिया हमारी जेनरिक मेडिसिन की मेडिसिन का उपयोग कर रहे हैं और हम जेनरिक मेडिसिन का प्रचार प्रसार करके लोगों का पॉकेट का खर्च कम करने में सहयोगी कैसे हो, ये प्रयास कर, करने के हेतु वेलनेस सेंटर में जन औषधि केंद्र चालू करा गया है। यहाँ ट्यूबरक्लोसिस के लिए उत्तम ट्रीटमेंट हो, उसके लिए ऑपरेशन करने की आवश्यकता हो तो कई बार ट्यूबरक्लोसिस डिसीज से कई टाइप का इश्यू क्रिएट होता है और उसके बाद सर्जरी करने की आवश्यकता होती है, खास करके रिस्पायरेटरी सिस्टम में दिक्कत होती है। ऐसी स्थिति में उसको बेस्ट ट्रीटमेंट मिले, उसका ऑपरेशन हो। दोस्तों, सरकार की व्यवस्था की दृष्टि से रोबोटिक सर्जरी की सुविधा उपलब्ध होना मैं मानता हूं कि बहुत महत्वपूर्ण कदम है। सरकार का प्रयास है हेल्थ एक्सेसिबल हो, हेल्थ अफोर्डेबल हो, देश के कोई गरीब से गरीब व्यक्ति यानी कि लास्ट पंक्ति में बैठे हुए व्यक्ति को भी उत्तम स्वास्थ्य सुविधा मिलनी चाहिए। कोई भी राष्ट्र को समृद्ध राष्ट्र बनना है तो राष्ट्र की प्राथमिकता होती है कि देश के नागरिक स्वस्थ हो। जिस देश के नागरिक स्वस्थ होते हैं, सोसाइटी स्वस्थ होती है। सोसाइटी स्वस्थ होती है तो स्वस्थ समाज ही समृद्ध राष्ट्र का निर्माण कर सकता है। इसलिए देश में हेल्थ का बजट भी बढ़ रहा है, राज्यों को भारत सरकार की ओर से आर्थिक सहयोग भी बढ़ाया जा रहा है, सरकार की ओर से एम्स की सुविधाएं खड़ी की जा रही है। प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी केयर के लिए एक श्रृंखला में व्यवस्थाओं का निर्माण हो रहा है। एक लाख सत्तर हजार से अधिक आयुष्मान भारत आरोग्य मंदिर का निर्माण किया गया है। हर दस हजार पॉपुलेशन पर एक आयुष्मान भारत आरोग्य मंदिर है, जहां तेरह टाइप की स्क्रीनिंग हो जाती है, प्राइमरी ट्रीटमेंट हो जाती है। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हर डिस्ट्रिक्ट में एक मेडिकल कॉलेज हो, सेकेंडरी और टर्शरी केयर की सुविधा वहां सुनिश्चित हो, और ज्यादा टर्शरी केयर की आवश्यकता हो तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर और एम्स लेवल पर लोगों को स्वास्थ्य सुविधा मिले, उसके लिए प्रयास हो रहा है। हमने कोविड क्राइसिस ने बहुत कुछ सिखाया।
और जो सीखते हैं, सीखने का प्रयास करता है, वो सुदृढ़ता की ओर आगे बढ़ सकता है। हमने कभी हमने कुछ कर लिया है ऐसा नहीं माना है। मोदी सरकार की रीति नीति और कार्य पद्धति रही है, आगे बढ़ते रहो। अमृत काल के विजन को चरितार्थ करने के लिए क्या है अमृत काल का विजन? 2047 जब देश आजादी का शताब्दी वर्ष मनाता हो तब ये देश डेवलप्ड कंट्री होना चाहिए, विकसित भारत होना चाहिए। विकसित भारत में विकसित हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा होना चाहिए। और कोविड क्राइसिस ने नहीं केवल इंडिया को लेकिन सारे दुनिया को जो कुछ सिखाया, जो कुछ हेल्थ सेक्टर में गैप था, हेल्थ सुविधा के लिए गैप था, वो गैप को फुलफिल करने के लिए Ayushman Bharat health infrastructure mission चलाया जा रहा है। Ayushman Bharat health infrastructure mission के तहत 64,000 करोड़ रुपया पांच साल में देश का प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी लेवल के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को सुदृढ़ करने के लिए खर्च किया जा रहा है। आयुष्मान भारत योजना का व्याप बढ़ाया जा रहा है, हेल्थ कवरेज बढ़ रहा है, स्मूथ हो रहा है, सरलता से उसका लाभ जनता को मिले उसके लिए प्रयास हो रहा है। दोस्तों, देश बदल रहा है, देश आगे बढ़ रहा है, नया भारत का निर्माण हो रहा है। नया भारत की हेल्थ सिस्टम क्रिएट करने के लिए मुझे याद है, मैं गुजरात सरकार में भी रहा हूं और भारत सरकार के पास राज्य सरकार की ओर से फंड के लिए राज्य की ओर से मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर हमेशा प्रयास किया करते थे, हमें ये करना है पैसा दो, हमें वो करना है पैसा दो। आज स्थिति ये है, हर तीन महीने में मैं रिव्यू करता हूं कि पैसा दिया है उसका खर्च करो। भारत सरकार की ओर से हेल्थ सेक्टर में पैसे की कोई कमी ना रहे, राज्य सरकार सशक्त बने, उसका हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रांग बने, ताकि देश का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर देश बन पाए। मैं आज के अवसर पर तीनों हमारे CGHS Wellness Centre के सभी डॉक्टर को शुभेच्छाएं देता हूं। आपके द्वारा हजारों की संख्या में लाभार्थियों को लाभ मिलना है, उसको सेवाएं प्राप्त होनी है। आपकी सुविधाओं के द्वारा, आपके प्रयासों के द्वारा उसका स्वास्थ्य को सुनिश्चित करने के लिए आप हमेशा प्रयास करेंगे। यहाँ उपस्थित लाभार्थियों को भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, ये सुविधा आपके लिए है, आप उसका अच्छी तरह से इस्तेमाल करके आप स्वस्थ रहे, आप दीर्घायु रहे, ऐसी मैं प्रार्थना करता हूं। आप सबको अनेकानेक शुभेच्छाएं। धन्यवाद।